और आई अब सुनते हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की मन की बात प्रध में कोई ऐसा दिन नहीं होगा जब देश के किसे ने किसी कौने में पानी से जुड़ा कोई उत्सव नहीं हो माग के दिनों में तो लोग अपना घर, परिवार, सुक, सुविदा छोड़ कर पूरे महिने नदियों के किनारे कल्पवास करने जाते हैं इस बार हरिद्वार में कुम्ब भी हो रहा है जल हमारे लिए जीवन भी है आस्था भी है और विकास के धारा भी है पानी एक तरह से पारस से भी ज़्यादा महत्वपूर है कहा जाता है पारस के स्पर्ष से लोहा सोने में परिवर्तित हो जाता है वैसे ही पानी का स्पर्ष जीवन के लिए जरूरी है विकास के लिए जरूरी है साथियों माग महिने को जल से जोडने का संभवत है एक और भी कारण है इसके बाद से ही सर्दियां खत्म हो जाती है और गर्मियों के दस्तव होने लगती है इसलिए पानी के सर्वक्षन के लिए हमें अभी से ही प्रयाख शुरू कर देने चाहिए कुछ दिनों बाद मार्च महिने में ही बाहिस तारीकों वर्ल्ड वाटर डेवी है मुझे यूपी की आरैध्या जी ने लिखा है कि दुनिया में करोडों लोग अपने जीवन का बहुत बड़ा हिस्सा पानी की कमी को पुरा करने में ही लगा देते हैं बिन पानी सबसून ऐसे ही नहीं कहा गया है पानी के संकट को हल करने के लिए एक बहुत ही अच्छा मेसेज पस्चिम मंगाल के उत्तर दिनाजपूर से सुजित जी ने मुझे भेजा है सुजित जी ने लिखा है कि प्रकृती ने जल के रूप में हमें एक सामुहिक उपहार दिया है इसलिए इसे बचाने की जिम्मेदारी भी सामुहिक है ये बात सही है जैसे सामुहिक उपहार है वैसे ही सामुहिक उत्तरदाईत में भी है सुजित जी की बात बिलकुल सही है नदी तालाब जील वर्षा या जमीन का पानी इस सथ हर किसी के लिए है साथियों एक समय था जब गाओं में कुएं पोखर इनकी देखवाल सम मिलकर करते थे अब ऐसा ही एक प्रयास तमिनाडू के तिरुवन्ना मलाई में हो रहा है यहां स्थानिये लोगों ने अपने कुओं को समरक्षित करने के लिए अभियान चलाया हुआ है यह लोग अपने इलाके में वर्षों से बंद पड़े सारवजनी कुओं को फिर से जिवीत कर रहे है मद्द प्रदेश के अग्रोधा गाओं की बबीता राजपूत जिर्भी जो कर रही है उससे आप सभी को प्रेणा मिलेगी बबीता जी का गाओं बुंदेल खंड में हैं उनके गाओं के पास कभी एक बहुत बड़ी जिल थी जो सुख गई थी उन्होंने गाओं की ही दूसरी महलाओं को साथ लिया और जिल तक पानी ले जाने के लिए एक नहर बना दी इस नहर से बारिस का पानी सीधे जिल में जाने लगा अब ये जिल पानी से भरी रहती हैं साथियों उत्रा खंड के बागेश्वर में रहने वाले जगदिश कुनियाल जी का काम भी बहुत कुछ सिखाता है जगदिश जी का गाउं और आसपास का ख्शेतरा पानी की जरुनतों के लिए एक प्राक्षटरिक स्रोथ पर निरभर था लेकिन कई साल पहले इस स्रोथ सूख गया इसे पूरे इलाके में पानी का संकट गहराता चला गया जगदिश जी ने इस संकट का हल व्रक्षा रोपन से करने की ठानी उन्हें पूरे इलाके में गाउं के लोगों के साथ मिलकर हजारों पैड लगाए और आज उनके इलाके का सुख चुका वो जलस्रोत फिर से भर गया है साथियों पानी को लेकर हमें इसी तरह अपनी सामुही जिम्मेदारियों को समझना होगा भारत के जादातर हिस्सों में मैज जुन में बारुष शुरू होती है क्या हम अभी से अपने आसपास के जलस्रोतों के सफाई के लिए वर्षा जल के संचयन के लिए सो दिन का कोई अभ्यान सुरू कर सकते हैं इसी सोच के साथ अब से कुछ दिन बात जलशक्ती मंत्रा ले द्वारा भी जलशक्ती अभ्यान Lebanon भी शुरू किया जा रहा है इस अभ्यान का मुल मंत्रा है When it falls हम अभी से जुटेंगे हम पहले से जो rain water harvesting system है उन्हें दूरस करवा लेंगे गावों में तालाव में पोखरों के सभाई करवा लेंगे जल स्रोतों तक जार है पानी के रास्ते के रुकावटे दूर कर लेंगे तो जादा से जादा वर्षा जल का संचयन कर पाएंगे मेरे पहरे देस्वासियों जब भी माग महेनय और इसके अध्यात्मिक सामाजिक महत्म की चर्चा होती है ते चर्चा एक नाम के बीना पूरी नहीं होती ये नाम है संत रविदास जी का, माग पुर्णिमा के दिन ही संत रविदास जी की जैनती होती है, आज भी संत रविदास जी के शब्द, उनका ज्यान हमारा पथ प्रदर्शन करता है, उन्होंने कहा था, एकई माटी के सब भांडे, सबका एको सरिजन हार, रविदास व्यापई, एकई घट भीतर, सबको एकई घड़े कुमार, हम सभी एकी मिट्टी के बरतन है, हम सभी को एक ने ही घड़ा है, संत्र विदास जी ने समाज में व्यापत, विक्रूतियों पर हमेशा खुल कर अपनी बात कही, उन्होंने इन विक्रूतियों को समाज के सामने रखा, उसे सुधारने की रहा दिखाई, और तभी तो मिराजी ने कहा था, गुरू मिलिया रएदास, दीनी ज्यान की घुटकी, ये मेरा सवभाग है, कि मैं संत्र विदास जी की जन्मस्थली, वारानसी से जुड़ा हुआ हूँ, संत्र विदास जी के जीवन की अध्यात्मिक उचाई को, और उनकी उर्जा को, मैंने उस तिर्थ स्थल में अनुभाव किया है, साथियों, रविदास जी कहते थे, करम बंधन में बंद रहियो, फल की नात जियो आस, कर्म मानूस का धर्म है, सत भाखे रविदास, अर्थात, हमें निरंतर अपना कर्म करते रहना चाहिए, फिर फल तो मिलेगा ही मिलेगा, यानि कर्म से सिद्धी तो होती ही होती है, हमारे युवाओं को, एक और बात संत्र विदास जी से जरूर सिखनी चाहिए, युवाओं को कोई भी काम करने के लिए, खुद को पुर अपने तोर तरीके भी खुद बनाईए, और अपने लक्ष भी खुद ही तै करिए, अगर आपका विवेक, आपका आत्म विश्वास मजूद है, तो आपको दुनिया में किसी भी चीज से ड़नने की जरूरत नहीं है, मैं ऐसा इसलिए कहता हूँ, क्योंकि कई बार हमारी एक चली आ रही सोच के दबाव में वो काम नहीं करपाते, जो करना वाकई उन्हें पसंद होता है, इसलिए आपको कभी भी नया सोचने, नया करने में संकोष नहीं करना चाहिए, इसी तरह संत रज्जाज जी ने एक और महतोपुन संदेश दिया है, ये संदेश है अपने पैरों पर खड़ा होना, हम अपने सपनों के लिए किसी दूसरे पर निर्भर रहें, ये बिलकुल ठिक नहीं है, जो जैसा है वैसा चलता रहे, रविदास जी कभी भी इसके पक्षमे नहीं थे, और आज हम देखते हैं कि देश का युवा भी इस सोच के पक्षमे बिलकु नहीं है, आज जब मैं देश के युवाओं में इनोवेटिव स्पिरिट देखता हूँ, तो मुझे लगता है कि हमारे युवाओं पर संत्र अविदास जी को जरूर गर्व होका, मेरे पैरे देश वास्यों, आज नेशनल साइंस डेवी है, आज का दिन भारत के महान वैज वैज्यानिक, डॉक्टर स्रीवी रमन जी द्वारा की गई, रमन इफेक खोज को समर्पित है, केरल से योगेश्वरन जी ने नमो एप पर लिखा है कि रमन इफेक की खोज ने पूरी विज्ञान की दिशा को बदल दिया था, इससे जुड़ा हुआ एक बहुत अच्छा स पंदेश्ट मुझे नासिक के स्नेहिल जी ने भी भेजा है, स्नेहिल जी ने लिखा है कि हमारे देश के अंगिनत वज्ञानिक हैं, जिनके योगदान के बिना साइंस से तनी प्रगति नहीं कर सकते थी, हम जैसे दुनिया के दूसरे व्ज्ञानिकों के बारे में जानते है वैसे ही हमें भारत के वैज्ञानिकों के बारे में भी जानना चाहिए मैं भी मन की बात के इंस्रोताओं की बात से सहवत हूँ मैं जरूर चाहूंगा कि हमारी युवा भारत के वैज्ञानिक इतिहास को हमारे वैज्ञानिकों को जाने, समझे और खूप पढ़े साथ क्यों जब हम साइंस की बात करते हैं तो कई बार इसे लोग फिजिक्स, केमेस्ट्री और फिर लेब्स तक ही सिमीद कर देते हैं लेकिन साइंस का विस्तार तो इससे कहीं ज़्यादा है और आत्मनिर भर भारत अभियान में साइंस की सक्ति का बहुत योगदान भी है हमें साइंस को लेब टू लेंड के मंतर के साथ आगे बढ़ाना होगा उधान के तोर पर हैदराबाद के चिंतला वेंकट रेडी जी है रेडी जी के एक डॉक्टर मित्र ने उन्हें एक बार विटामिन डी की कमी से होने वाली बीमारिया और उसके खत्रों के बारे में बताया रेडी जी के थान है उन्होंने सोचा कि वो इस समस्या के समाधान के लिए क्या कर सकते हैं इसके बाद उन्होंने मेहनत की और गेहूं चावल की ऐसी प्रजातियों को विक्सित की जो खास तोर पर विटामिन डी से युक्त है इसी मेहने उन्हें World Intellectual Property Organization जीनेवा से पेटेंट भी मिली है यह हमारी सरकार का सोभाग है कि वेंकर डेडी जी को पिछले साल पदमस्री से भी सम्मानित किया था ऐसे ही बहुत इनोवेटिव तरीके से लदाक के उर्गेन फुद्सोग भी काम कर रहे हैं उर्गेन जी इतनी उचाई पर और्गेनिक तरीके से खेती करके करीब 20 फसले उगा रहे हैं वो भी सैक्लिक तरीके से यानि वो एक फसल के वेश को दूसरी फसल में खात के तोर पर इस्समाल कर लेते हैं है न कमाल की बात इसी तरह गुजरात के पाटन जिले में कामराज भाय चौधरी ने घर में ही सहजन के अच्छे बीज विक्सित किये हैं सहजन को कुछ लोग सरगवा बोलते हैं इसे मोरिंगा या ड्रम स्टिक भी कहा जाता है अच्छे बीजों की मदद से जो सहजन पैदा होता है उसकी क्वालिटी भी अच्छे होती है अपनी उपज को वो अप तमिलनाडू और पस्चिम मंगाल भेज कर अपनी आई भी बढ़ा रहे हैं साथियों आज कल चिया सिर्स का नाम आप लोग बहुत सुनते होंगे हेल्थ एवर्नेस से जुड़े लोग इसे काफी महत्व देते हैं और दुनिया में इसकी बड़ी मांग भी है भारत में इसे जादा तर भार से मंगाते हैं लेकिन अब चिया सिर्स में आत्मनिल भरता का बीड़ा भी लोग उठा रहे हैं ऐसे ही यूपी के बारबंकी में हरिस्चंदर जी ने चिया सिर्स की खेती शुरू की है चिया सिर्स की खेती उनकी आय भी बढ़ाएगी और आत्मनिल भर भारत अभियान में बददभी करेगी साथियों एगरिकल्चर वेस्ट से वेल्थ क्रिएट करने की भी कई प्रयोग देश भर में सफलतापुर्वक चल रहे हैं जैसे मधुरे के मुर्गे संजी ने केले के वेस्ट से रस्सी बनाने की एक मशीन बनाई है मुर्गे संजी के इस इनोवेशन से परियावरण और गंदकी का भी समाधान होगा और किसानों के लिए अतिरिक्त आय का रास्ता भी वनेगा साथियों मन की बात के सुरताओं को इतने सारे लोगों के बारे में बताने का मेरा मकसद यही है कि हम सभी इन से प्रेना ले जब देश का हर नागरिक अपने जीवन में विज्ञान का विस्तार करेगा हर क्षेत्र में करेगा तो प्रगति के रास्ते भी खुलेंगे और देश आत्मन निर्वर होगी बनेगा और मुझे विश्वात है ये देश का हर नागरिक कर सकता है मेरे पहरे साथियों कोलकाता के रंजन जी ने अपने पत्रे में बहुत ही दिल्चस्प और बुनियादी सवाल पूछा है और साथी बहतरीन तरीके उसका जवाब भी देने की कोशिश की है वे लिखते हैं कि जब हम आत्म निर्बर होने की बात करते हैं तो इसका हमारे लिए क्या आर्थ होता है इसी सवाल के जवाब में उन्होंने खुदी आगे लिखा है कि आत्म निर्बर भारता ब्यान के बल एक government policy नहीं है बलकी एक national spirit है वो मानते हैं कि आत्म निर्भर होने का अर्थ है कि अपनी किस्वत का फैसला खुद करना यानि स्वयम अपने भाग्य का नियनता होना रंजन बाबु की बात सो टका सही है उनकी बात को आगे बढ़ाते हुए मैं ये भी कहूंगा कि आत्म निर्भरता की पहली शर्त होती है अपने देश की चीजों पर गर्व होना अपने देश के लोगों द्वारा बनाई वस्तुओं पर गर्व होना जब प्रतेग देशवासी गर्व करता है, प्रतेग देशवासी जुड़ता है, तो आत्मनिर भर भारत सिर्फ एक आर्थिक अभ्यान नह रहकर एक नेशनल स्पिरिट बन जाता है। जब दर्जनों देशों तक मेडी नीन्जा करोना वैक्सिन को पहुंचते ही देखते हैं, तो हमारा माथा और उंचा हो जाता है। और ऐसा ही नहीं है, कि बड़ी-बड़ी चीजें ही भारत को आत्मनिर भर बनाएगी। और छेत्र में हमें इस गवरों को बढ़ाना होगा। जब हम इसी सोच के साथ आगे बढ़ेंगे, तभी सही माइने में आत्मनिर भर बन पाएगे। और साथियों, मुझे खुशी है कि आत्मनिर भर भारत का ये मंत्रा देश के गाउं गाउं में पहुच रहा है। बिहार के बेतिया में गही हुआ है, जिसके बारे में मुझे मीडिया में पढ़ने को मिला। बेतिया के रहने वाले प्रमोजी दिल्ली में एक टेक्निशन के रूप में LED बल्ब बनाने वाली फैक्टरी में काम करते थे। उन्होंने इस फैक्टरी में कायर करने के दोरान पूरी प्रक्रिया को बहुत बारिकी से समझा। लेकिन कोरोना के दोरान प्रमोजी को अपने घर वापिस लोटना पड़ा। आप जानते हैं लोटने के बाद प्रमोजी ने क्या किया। उन्होंने खुद LED बल्ब बनाने के छोटी सी यूनिटी शुरू कर दी। उन्होंने अपने खेत्रे के कुछ इवाओं को साथ लिया और कुछी महिनों में फैक्टरी वरकर से लेकर फैक्टरी ओनर बनने तक का सफर पूरा कर दिया। वह भी अपने ही घर में रहते हुए। एक और उदाहन है यूपी के गड़ मुक्तेश्वर का। गड़ मुक्तेश्वर से स्रिमान संतोष जी ने लिखा है कि कैसे कोरोना काल में उन्होंने आपदा को अवसर में बढ़ला। संतोष जी के पूर्खे शांदार कारिगर थे, चटाई बनाने का काम करते थे। कोरोना के समय जब बाकी काम रुके तो इन लोगों ने बड़ी उर्जाव और उत्सा के साथ चटाई बनाना शुरू किया। जल ही उन्हें न केवल उत्तपदेश बलकि दूसरे राज्यों से भी चटाई के ओर्डर मिलने शुरू हो गए। यही एक भाव बन चुका है जो आम जनों के दिलों में प्रवाहित हो रहा है। काजी रंगा के लोगों की चर्चा करें। मुझे लगा कि मयूर जी राइनोज के बारे में बात करेंगे। जिने वहां का गवरो कहा जाता है। लेकिन मयूर जी ने काजी रंगा में वाटर फाल्स की संख्या में हुई बडोदरी को लेकर असम के लोगों की सरहना के लिए कहा है। मैं डून रहा था कि हम वाटर फाल्स को साधान सब्दों में क्या कह सकते हैं। तो एक शब्द मिला जल पक्षी। ऐसे पक्षी जिनका बसेरा पैड़ो पर नहीं पानी पर होता है। जैसे बतक वगएरे हैं। काजिरंगा नेशनल पार्क एंड टाइगर रिजर आथोरिटी कुछ समय से एन्यूल वाटरफाल सेंसंस करती आ रही है। इस सेंसंस से जल पक्षियों की संख्या का पता चलता है और उनके पसंदिदा हैविटेट की जानकारी मिलती है। अभी दो-तिन सब्ता पहले ही सर्वे फिर हुआ है। आपको भी ये जानकर खुशी होगी कि इस बार जल पक्षियों की संख्या पिछले वर्स की तुलना में करीब 175 प्रतिशक ज़्यादा आई है। इस सेंसस के दोरान काजी रंगा नेशनल पार्क में बर्स की कूल 112 स्पेशिस को देखा गया है। इन में से 58 स्पेशिस यूरोप, सेंटरल एशिया और इस्ट एशिया सही दुनिया के विविन हिस्सों से आए विंटर माइग्रेंट से है। इसका सबसे महतोपुन कारण ये है कि हम बहतर वाटर कंजर्वेशन होने के साथ हुमन इंटर्फियरंस बहुत कम है। वैसे कुछ मामलों में पॉजिटिव हुमन इंटर्फियरंस भी बहुत महतोपुन होता है। असम के स्री जादव पाएंग को ही देख लीजिए। आप मैंसे कुछ लोग उनके बारे में जरूर जानते होंगे। अपने कारियों के लिए उन्हें पदम सम्मान मिला है। स्री जादव पाएंग वो सक्स हैं जिनोंने असम में मजूली आइलेंड में करीब 300 हेक्टर प्लांटेशन में अपना सक्रिय योगदान दिया है। वे वन सवरक्षन के लिए काम करते रहे हैं और लोकों को प्लांटेशन एवं बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वर्शन को लेकर परिरीत करने में भी जुटे हुई हैं। साथियों असम में हमारे मंदिर भी प्रकूती के सवरक्षन में अपनी अलगी भूमी का निभा रहे हैं। यदि आप हमारे मंदिरों को देखेंगे तो पाएंगे कि हर मंदिर के पास तालाब होता है। हजो स्थित हयाग्रिव मदेब मंदिर, सोनितपूर के नागशंकर मंदिर और गुहाटी में स्थित उगरतरा टेंपल के पास इस प्रकार के कई तालाब है। इनका उपयोग विलुप्त होते कच्छूओं की प्रजातियों को बचाने के लिए किया जा रहा है। असम में कच्छूओं की सबसे अधिक प्रजातिया पाई जाती है। मंदिरों के ये तालाब, कच्छूओं के सवरक्षन, प्रजनन और उनके बारे में प्रक्ष्रिक्षन के लिए एक बहतरीन स्थल्ब बन सकते हैं। मेरे पहरे देशवासियों, कुछ लोग समझते हैं कि इनोवेशन करने के लिए आपका साइन्टिस होना जरूरी है। कुछ सोचते हैं कि दूसरों को कुछ सिखाने के लिए आपका टीचर होना जरूरी है। इस सोच को चुनोती देने वेले व्यक्ति हमेशा सरहानिय होते हैं। अब जैसे क्या कोई किसी को सोलजर बनने के लिए प्रसिक्षित करता है तो क्या उसको सैनिक होना जरूरी है। आप सोच रहे होंगे कि हाँ जरूरी है। लेकिन यहाँ थोड़ा सा ट्विष्ट है। माई गौव पर कमलकान जी ने मीडिया की एक रिपोर्ट साजा की है जो कुछ अलग बात कहती है। प्रसिक्षित करते हैं जो सेना में शामिल होना चाहते हैं। नायक सरके और्गनेशन का नाम महागुरू बट्रेलियन है। इसमें फिजिकल फिटनेस से लेकर इंटर्व्यूस तक और राइटिंग से लेकर ट्रेनिंग तक इन सभी पहलूँ के बारे में बताये जाता है। आपको यह जानकर हरानी होगी कि उन्होंने जिन लोकों को प्रस्रिक्षन दिया है उन्होंने थल से ना, जल से ना, वायू से ना, CRPF, BASF ऐसे एसे यूनिफार्म फोर्सिस में अपनी जगह बना ही है। वैसे आप यह जानकर भी आश्चेरे से भर जाएंगे कि सिलू नायक जिने खुद उडिशा पुलीस में भरती होने के लिए प्रयास किया था। लेकिन वो सफल नहीं हो पाए। इसके बावजुद उन्होंने अपने प्रशिक्षण के दम पर अनेक युवाओं को राश्च्र सेवा के योगे बनाया है। आईए हम सब मिलकर नायक सर को सुपामना दे कि वह हमारे देश के लिए और अधिक नायकों को तयार करें। साथियों कभी कभी बहुत छोटा और साधान सा सवाल भी मन को जगजोर जाता है। इस सवाल लंबे नहीं होते हैं। बहुत सिंपल होते हैं। फिर भी वे हमें सोचने पर मजबूर कर देते हैं। कुछ दिन पहले हैदरबाद की अपणना रेडी जी ने मुझसे ऐसा ही एक सवाल पूशा। उन्होंने कहा कि आप इतने साल से पी एम है, इतने साल सी एम रहे, क्या आपको कभी लगता है कि कुछ कमी रह गई। अपणना जी का सवाल बहुत सहज है लेकि उतना ही मुश्क कहने के लिए बहुत प्रयास नहीं कर पाया, मैं तमिल नहीं सिख पाया, यह एक ऐसी सुन्दर भासा है जो दुनिया भर में लोग प्री है, बहुत से लोगों ने मुझे तमिल लिटरेचर की क्वालिटी और इसमें लिखी गई कवीताओं की गहराय के बारे में बहुत कु आप सब के साथ साजा करना चाहता हूँ दरसल अभी जो आप सुन रहे थे वो स्टेची अफ उनिटी पर एक गाइड संस्कृत में लोगों को सरदार प्रवास संस्कृत में लोगों के सबसे उची प्रतिमा के बारे में बता रही है आपको जानकर खुशी होगी कि केवडिया में पंदरा से जादा गाइड धारा प्रवास संस्कृत में लोगों को गाइड करते हैं अब मैं आपको एक और आवाज सुन वाता हूं आप भी इसे सुनकर हैरान हो गए होंगे दरसल यह संस्कृत में की जा रही क्रिकेट कमेंटरी है वाराणसी में संस्कृत महाविद्यालों के बीच एक क्रिकेट टूर्नामेंट होता है यह महाविद्याल है सास्त्रार्थ महाविद्याले स्वामी वेदान्ती वेधपित्यापित स्री ब्रह्मवेध विद्याले और इंटरनेशनल चंद्रमवलिया चेरिटेबल ट्रस्ट इस टूर्नामेंट के मेचों के दोरान कॉमेंटरी संस्कूरुत में भी की जाती है अभी मैंने उस कमेंटरी का एक भहुती छोटा सा हिस्सा आपको सुनाया यही नहीं इस टूर्नामेंट में खिलाडी और कमेंटर पारमपारी परिधान में नजराते हैं कि आपको एनरजी, एक्साइडमेंट, सस्पेंस सब कुछ एक साथ चाहिए तो आपको खेलों की कमेंटरी सुननी चाहिए टीवी आने से बहुत पहले स्पोर्ट्स कमेंटरी हुई वो माध्यम थी जिसके जरिये, क्रिकेट और होकी जैसे खेलों का रोमांच देज भर के लोग महसूस करते थे टैनिस और फुटबॉल मैचों की कमेंटरी भी बहुत अच्छी तरह से पेस की जाती है हमने देखा है कि जिन खेलों में कमेंटरी समुरुद है उनका प्रचार-प्रथार बहुत तेजी से होता है हमारे यहां भी बहुत से भारतिय खेल है लेकिन उन में कमेंटरी कल्चर नहीं आया है और इस वज़े से वो लुप्त होने के स्थिती में है मेरे मन में एक विचार है क्यों न अलग-अलग स्पोर्ट्स और विशेशकर भारत के खिलों की अच्छी कमेंटरी अधिक से अधिक भाषाओं में हो हमें इसे प्रुथाइद करने के बारे में जरूर सोच रहा चाहिए मैं खेल मंत्रा ले और प्राइवेट समस्तान के सयोग्यों से इस बारे में सोचने का आगरह करूँगा मेरे प्यारे युवासाथियों आने वाले कुछ महने आप सब की जीवन में विशेश महत्वरक्त हैं अधिक तर युवासाथियों के एक्जाम्स परिक्षाएं होगी अब सब को याद है ना वारियर बनना है वारियर नहीं हंसते हुए एक्जाम देने जाना है और मुस्कराते हुए लोटना है किसी और से नहीं भी करना है खेलना भी नहीं छोड़ना है क्योंकि जो खेले वो खिले रिविजन और याद करने के स्मार तरीके अपनाने है यानि कुल मिलाकर इन एक्जाम्स में अपने बेस्ट को बहार लाना है आप सोच रहे होंगे यह सब होगा कैसे हम सब मिलकर इह करने वाले है हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी हम सब करेंगे परिक्षा पे चर्चा लेकिन मार्च में होने वाली परिक्षा पे चर्चा से पहले मेरी आप सभी अग्जाम वारियर से पैरेंट से और टीचर से रिक्वेस्ट है कि अपने अनुभव, अपने टीप्स जरूर शेर करें, आप माय गौव पर शेर कर सकते हैं, नरेंद मोदी एप पर शेर कर सकते हैं, इस बार की परिक्षा पे चर्चा में युवाओं के साथ साथ पैरेंट्स और टीचर्स भी आमत्रित हैं, कैसे पार्टिसिपेट करना है, क कैसे प्राइज जीतने हैं, कैसे मेरे साथ डिस्कुसन का अउसर पाना है, यह सारी जानकारियां आपको माय गौव पर मिलेगी, अब तक एक लाग से अधिक विद्यार सी, करीब 40,000 पैरेंट्स और तकरीबन 10,000 टीचर्स भाग ले चुके हैं, आप भी आज ही पार्टिसि कीजिए, इस कोरोना के समय में मैंने कुछ समय निकाल कर, एक्जाम वारियर बुक में भी कई नए मंत्र जोड दिये हैं, अब इसमें पैरेंट्स के लिए भी कुछ मंत्र एट किये गए हैं, इन मंत्रों से जुड़ी धेर सारी इंट्रेस्टिंग एक्टिबिटीज, नरें साथ्यों को आने वाली परिक्षाओं के लिए बहुत बहुत शुब कामना हैं, मेरे प्यारे देश्वासियों, मार्च का महिना हमारे फाइनांसियल यर का आखरी महिना भी होता है, इसलिए आप में से बहुत से लोगों के लिए काफी विस्तता भी रहेगी, अब जिस तरह से देश में आर्थिक गतिविधियां तेज हो रही हैं, उससे हमारे व्यापारी और उद्यमी साथ्यों की व्यस्तता भी बहुत बढ़ रही हैं, इन सारे कारियों के बीश हमें कोरोना से सावधानी कम नहीं करनी हैं, आप सब स्वस्त रहेंगे, खुश रहेंगे, कर्तव पत्पट डटे रहेंगे, तो देश तेजी से आगे बढ़ता रहेगा, आप सभी को त्योहारों के अग्रिम शुपकामनाएं, साथ-साथ कोरोना के समन में जो भी नियमों का पानन करना है, उसमें कोई धिलाई नहीं आनी चाहिए, बहुत बहुत धन्यवाद प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात आप सुन रहे थे, जिसमें कई बाते उन्होंने अपनी रखी है, जल सन्नक्षन का महत्व भी लोगों को बताया, और साथ ही संस्कृत भाशा पर जोर देते वे लोगों के सामने अपनी बाते रखी, और जाते-जाते कोरोना को ले करके भी लोगों को जागरुक किया, कि अभी भी ये नहीं सोचना है कि कोरोना खत्म हो गया, बलकि इस महामारी से हम अभी भी जूज रहे हैं, और जो बड़ी बाते हैं वो आपको ब्रेकिंग न्यूज में हम आपको बता भी रहे हैं, छात्रों को ले करके उन्होंन मंत्री